Welcome to Zero Se Genius Tak. इस वीडियो के टेस्ट में आपसे पूछे जाएंगे पुलिस एग्जाम क्वेश्चन पेपर जैसा gk जीएस के 20 इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड सवालों को। तो आप इस वीडियो के टेस्ट को ध्यान से खेलिएगा, जिससे आपका एक छोटा सा टेस्ट भी हो जाएगा और नॉलेज भी बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, ऊँटों का प्रसिद्ध व्यापार किस वार्षिक मेले का हिस्सा है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। ऊँटों का प्रसिद्ध व्यापार किस वार्षिक मेले का हिस्सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पुष्कर मेला, जो कि राजस्थान में लगता है। Question number 2, Santosh trophy किस खेल से संबंधित है? संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? ये सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। संतोष ट्रॉफी, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, फुटबॉल। आगे प्रश्न है, लोकसभा की प्रथम महिला महासचिव कौन है? लोकसभा की प्रथम महिला महासचिव कौन है? आंसर हो जाएगा option number A, Snehlata Srivastava. Question number 4, cabinet mission Bharat कब आया? कैबिनेट मिशन भारत कब आया? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मार्च 1946 ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर 5, भारत ने ओलंपिक के खेलों में अपना प्रथम स्वर्ण पदक किस वर्ष जीता था? भारत ने ओलंपिक खेलों में अपना प्रथम स्वर्ण पदक किस वर्ष जीता था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1928 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 6, स्वर्ण मंदिर का संबंध किस धर्म से है? स्वर्ण मंदिर का संबंध किस धर्म से है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सिख धर्म से संबंधित है। स्वर्ण मंदिर का संबंध सिख धर्म से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 7, रेणुका झील कहाँ स्थित है? रेणुका झील कहाँ स्थित है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। आगे सवाल है, बास्केटबॉल में प्रत्येक पक्ष में प्लेयर्स की संख्या कितनी होती है? बास्केटबॉल में प्रत्येक पक्ष में प्लेयर्स की संख्या कितनी होती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 5। क्वेश्चन नंबर 9, चंडीगढ़ और किस स्थान के बीच भारत की पहली एयर टैक्सी सेवा शुरू की गई है? चंडीगढ़ और किस स्थान के बीच भारत की पहली एयर टैक्सी सेवा शुरू की गई है? आंसर होगा option number B, Hisar. Question number ten, Gujarat राज्य की राजधानी कहाँ स्थित है? गुजरात राज्य की राजधानी कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गांधीनगर। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पर वर्क करता है। आगे सवाल है, नल सरोवर पक्षी अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? यह भी सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था और आंसर आपको पता होगा, नल सरोवर पक्षी अभयारण्य। आंसर हो जाएगा option number B, Gujarat. Question number बारह, दीप शिखा के रचनाकार कौन है? बिहार पुलिस एग्जाम में यह सवाल आया था, यूपी पुलिस एग्जाम में भी यह सवाल आ चुका है। दीप शिखा के रचनाकार कौन है? आंसर होगा option number D, Mahadevi Verma. Question number तेरह, नींद के अध्ययन को क्या कहा जाता है? नींद के अध्ययन को क्या कहा जाता है? सही आंसर होगा option number A, hypnology. Hypnology नींद के अध्ययन को कहा जाता है। आगे प्रश्न है, गुजरात का जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है? गुजरात का जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नर्मदा नदी को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, आदि मानव ने सबसे पहले क्या सीखा? आदि मानव ने सबसे पहले क्या सीखा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आग जलाना। क्वेश्चन नंबर सोलह, बैडमिंटन का जाल केंद्र में कितना ऊंचा होता है? बहुत अच्छे सवाल है। बैडमिंटन का जाल केंद्र से कितना ऊंचा होता है? बैडमिंटन का जाल केंद्र में कितना ऊंचा होता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पांच फुट ऊंचा होता है। यदि मीटर में आप देखें तो 1.525 मीटर होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे? मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे? आंसर हो जाएगा option number D, Lal Bahadur Shastri ji. ये भारत के द्वितीय प्रधानमंत्री थे, सेकंड प्रधानमंत्री रहे थे और इन्हें भारत रत्न उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में दिया गया था। आगे सवाल है, सूखी बर्फ होती है सॉलिड क्या? ड्राई आइस सॉलिड क्या होती है? ये सवाल भी हाल ही के एग्जाम में आया था और अच्छे एग्जाम में आया था। सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड होता है ड्राई आइस, तो आंसर हो जाएगा option number B carbon dioxide. Dry ice solid carbon dioxide होती है। आगे सवाल है, किस धातु का गलनांक सबसे अधिक है? किस धातु का गलनांक सबसे अधिक है? आंसर हो जाएगा option number B tungsten. Question number बीस, हाफमैन कप का संबंध किस खेल से है? हाफमैन कप का संबंध किस खेल से है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी टेनिस। तो आपके लिए एक सवाल है, पहली बार परमाणु बम कहाँ फेंका गया था? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर your इसके राइट आंसर। तो मिलता हूं फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। और पिछले पुलिस वीडियो को यदि आपने नहीं देखे थे तो अभी यहाँ पे क्लिक करके जरूर देख लीजिए, जिससे आपका ज्ञान बढ़ेगा, एक छोटा सा टेस्ट भी होगा, नॉलेज भी बढ़ेगा। तो आप हमारे साथ रेगुलर रहिए, नॉलेज ज्ञान एक ही है तो आपको पता है। मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।